ISRO ने ईंधन सेल का सफल परीक्षण किया है। यह भविष्य के अंतरिक्ष से संबंधित मिशनों के लिए सिस्टम के डिजाइन के लिए डेटा के संग्रह में मदद करेगा। बेंगलुरु स्थित अंतरिक्ष एजेंसी ने कहा कि ये जल उत्सर्जक ईंधन सेल अंतरिक्ष में बिजली उत्पादन का भविष्य है। इससे आने वाले दिनों में निश्चित रूप से अंतरिक्ष संचालन को बढ़ावा मिलेगा। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ने एक सौ डब्ल्यू श्रेणी के polymer electrolyte membrane fuel cell आधारित पावर सिस्टम का अपने orbital platform पोम तीन पर सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। Poam तीन को 1 जनवरी को PSLV-C58 पर लॉन्च किया गया था। ISRO ने एक बयान में कहा, इस परीक्षण का उद्देश्य अंतरिक्ष में बहुलक electrolyte झिल्ली ईंधन कोशिकाओं की गतिविधि का मूल्यांकन करना है। इसके अलावा भविष्य के मिशनों के लिए सिस्टम के डिजाइन को सुविधाजनक बनाने के लिए डेटा संग्रह किया गया है। POAM, PSLV orbital experimental module के अल्पकालिक परीक्षणों के दौरान उच्च दबाव वाले कंटेनर में संग्रहित hydrogen और oxygen gas से 180 वाट बिजली उत्पन्न हुई थी। ISRO ने ईंधन सेल लॉन्च की घोषणा की। Hydrogen ईंधन कोशिकाएं शुद्ध पानी और गर्मी से बिजली का उत्पादन करती हैं, साथ ही सीधे hydrogen और oxygen gas से भी। आज उपयोग किए जाने वाले विभिन्न प्रकार के वाहनों में इंजन के स्थान पर ईंधन कोशिकाओं को सबसे उचित विकल्प माना जाता है। ISRO ने कहा है कि ईंधन सेल अंतरिक्ष स्टेशन के लिए एक आदर्श शक्ति स्रोत है क्योंकि यह बिजली और शुद्ध पानी दोनों प्रदान करता है। इसके माध्यम से आने वाले दिनों में अंतरिक्ष से संबंधित परियोजना को और विकसित किया जाएगा। ISRO ने अपने ताज में एक नया पंख जोड़ा है। 2023 से ISRO ने सफलता का एक नया चरण शुरू किया है। चंद्रयान तीन की सफलता 2023 में, फिर सौर मिशन आदित्य एल एक 2024 में, कुल मिलाकर भारत का यह अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन चर्चा का विषय बन गया है। ISRO का पहला सोलर मिशन आदित्य एल एक शनिवार 6 जनवरी को लैग्रेंज पॉइंट में प्रवेश कर गया। आदित्य एल एक, जो सितंबर 2023 में आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से शुरू हुआ था, इस दिन अपनी अंतिम और अत्यधिक जटिल प्रक्रिया से गुजरा। हालांकि ISRO देश और दुनिया के लोगों को एक और सरप्राइज देने वाला है। यह सुनकर आपको आश्चर्य होगा।